साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और इस दिन शनिदेव की जयंती है। अब ऐसे में इस दिन तेल का विशेष प्रयोग आपके जीवन के कष्टों से आपको बाहर निकालेगा। क्योंकि ये साल का पहला सूर्य ग्रहण है और भारत में सभी जगह नहीं दिखेगा। और इस नज़ारे को आप आखिरी समय में बहुत कम समय के लिए लद्दाख की उत्तर सीमाओं और अरुणाचल प्रदेश की दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के से शाम को करीब पाँच बजकर बावन मिनट पर देख सकेंगे। वैसे तो देखिए 10 जून को लगने वाला सूर्य ग्रहण इसलिए भी खास है क्योंकि शनिदेव की जयंती है और ये ग्रहण भी है और ये योग करीब 148 सालों के बाद बन रहा है, तो इसका प्रभाव अद्भुत होने वाला है, पड़ने वाला है। भारत की कुछ खास जगहों के अलावा सूर्य ग्रहण का नज़ारा कनाडा, ग्रीनलैंड, रूस के कुछ चुनिंदा इलाकों से नजर आएगा। इसके अलावा New York, Washington DC, London, Toronto में भी देखा जा सकेगा। लेकिन देखिए, आसमान में होने वाली इस दुर्लभ घटना को देखने के लिए लोगों को विशेष रूप से बनाए गए ग्लास यानी चश्मे का इस्तेमाल करना चाहिए। और साथ ही सूर्य ग्रहण जो अभी इसके पहले चंद्र ग्रहण भी लगा था और ये साल का पहला सूर्य ग्रहण है और इसके बाद फिर 4 दिसंबर को सूर्य ग्रहण लगेगा, लेकिन ये ग्रहण बहुत सारे दुर्लभ योग के साथ आया है, तो इस दिन शनिदेव को मनाने का विशेष प्रयोग भी किए जाएंगे। तो चलिए जानते हैं वो तेल का प्रयोग जो आपके जीवन की तमाम परेशानियों से, उलझनों से आपको बाहर निकालेगा। सनातन धर्म में अमावस्या का विशेष महत्व है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अमावस्या के दिन स्नान दान करने से जीवन में आने वाली सभी दुख तकलीफ दूर हो जाता है और अगर इस दिन कुछ विशेष उपाय किए जाएं तो जीवन की समस्त परेशानियां समाप्त हो जाती है, धन की वर्षा होती है। तो चलिए जानते हैं वो खास प्रयोग। देखिए, इस दिन चूंकि शनि अमावस्या है, शनिदेव का जन्मोत्सव है और ग्रहण भी लग रहा है, तो ग्रहण के समय जितना ज़्यादा हो आप नमः शिवाय का जप करें और मनोवांछित कामनाओं की पूर्ति होगी। और रात में एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा, क्योंकि ग्रहण के दिन तेल का प्रयोग करना, खासकर जब अमावस्या तिथि हो, सूर्य ग्रहण लगा हो, अद्भुत परिणाम देते हैं। वैसे तो इस दिन नमक एक बर्तन में रखकर अपने घर में जरूर रख दीजिएगा, ताकि नकारात्मक जो ऊर्जा है ग्रहण का वो नमक सोख सके और आप लोग सुरक्षित रहें। लेकिन दूसरी तरफ आप चाहें तो नमक की जगह फिटकरी भी यूज कर सकते हैं। पर चूंकि आज हम बात करेंगे तेल के उपाय की, अगर आपको लगता है जैसे नौकरी व्यापार में तरक्की नहीं हो पा रही या फिर लगता है जीवन ठहर सा गया है, तब एक छोटा सा प्रयोग ग्रहण की रात में कीजिएगा। आप क्या करेंगे, जब आपके ग्रहण समाप्त हो जाए, स्नान वगैरह करके आप खाना बनाइएगा, तब रोटी में जो अंतिम रोटी है उस पर एक बूंद सरसों का तेल लगा दें और थोड़ा सा उस पर काला तिल रख दें। अब इसको काले कुत्ते को खिला दें तो जीवन में आने वाली समस्त बाधाएँ, समस्त कष्ट, करियर में आने वाली रुकावटें समाप्त हो जाती है। ज्योतिष कहता है कि अमावस्या के दिन अगर आप पीपल की पूजा करें, परिक्रमा करें तो जीवन में आने वाली आर्थिक समस्याएँ समाप्त हो जाती है, जीवन के कष्ट मिटते हैं। अगर आपके घर के आसपास शनिदेव का मंदिर हो, शिला हो, तो ज़रूर जाइए और जाकर सरसों के तेल अभिषेक करें। अब ये नहीं कि पूरा बोतल आपको डाल देना, नहीं, थोड़ा सा अभिषेक कीजिए, बाकी का वहीं पर छोड़ दीजिए, गरीब व्यक्ति वगैरह को दे दीजिए तो अच्छा रहेगा। और इसके साथ ही शाम के वक्त एक सरसों के तेल का दीपक ज़रूर जलाइएगा और इस दीपक में आप चाहें तो थोड़ी सी काला तिल या फिर काली उड़द के दाने डाल दीजिएगा। वैसे जब आप कुत्ते को रोटी खिलाइएगा तो रोटी पर आपको काला तिल डालना है। आप चाहें तो इस पर गुड़ भी डाल सकते हैं, क्योंकि गुड़ अगर डालते हैं तो सूर्य ग्रहण का दुष्प्रभाव समाप्त होता है। अगर आपको लग रहा है कि सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके ऊपर अच्छा नहीं है, तब ऐसे में आप थोड़ा सा गुड़ डालकर काला तिल रखकर सरसों का तेल लगाकर कुत्ते को खिला दें। अगर कुत्ता खा लेता है तो समझ जाइए आपके ऊपर से कष्ट कम अब हो जाएँगे। ज्योतिष कहता है कि चूँकि वट सावित्री भी पूजा है और पीपल वृक्ष की इस दिन पूजा होगी, तो 108 बार कच्चा सूत लेकर आप परिक्रमा करते हैं पीपल के पेड़ की, जैसे वट सावित्री पूजा में होता है, तो आपके जीवन की तमाम परेशानियाँ समाप्त हो जाती है। क्योंकि इस दिन शनिदेव की जयंती होने से शनिदेव प्रसन्न मुद्रा में हैं और उस दिन आशीर्वाद पाने के लिए आपके पास बस एक मौका है, इसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। जीवन में धन धान्य की कमी नहीं होगी और संतान भी चिरंजीवी होता है। तो आप ऐसा करें और संभव हो तो जैसे 108 बार याद नहीं रहेगा तो क्या करेंगे, आप पहले से मिश्री, छोटे वाले मिश्री आते हैं, या फिर आप चाहें तो कोई फूल 108, कोई भी चीज़ आप गिनती करके ले जाइए और फिर हर एक बार एक एक अर्पित करते जाइएगा। इसीलिए शनिदेव की आराधना करने के बाद हनुमान जी की आराधना करें। और जब जैसे कि शाम में आप पीपल के नीचे दीपक जलाते हैं, इसके बाद पास के किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाइए, एक सरसों का तेल का दिया होगा, उसमें दो लौंग होगी और ले जाकर हनुमान जी के मंदिर में जलाइए, उनकी आरती करें, हनुमान चालीसा पढ़ें और फिर आप प्रणाम करके घर आएँ। और जो पीपल के नीचे दीपक जलाएँगे वो भी सरसों के तेल का होगा, लेकिन उस दीपक में काली उड़द के दो चार दाने डाल दीजिएगा, जिससे कि शनि की साढ़े साती ढैया से मुक्ति आपको मिले।
वैसे एक और बात याद रखिएगा, जब भी शनिदेव की पूजा करें उसके बाद हनुमान जी की पूजा जरूर करें, नहीं तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। क्योंकि शनिदेव के अशुभ प्रभावों से व्यक्ति को जीवन में कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है और शनिदेव के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा जरूर करना चाहिए, ताकि आपके जीवन के दुर्भाग्य से आप बाहर निकल पाएँ। हनुमान जी के भक्तों पर शनिदेव अशुभ प्रभाव नहीं देते। और शनि दोषों से मुक्ति के लिए आप कभी-कभी क्या होता है, शनिदेव अगर कुपित हो जाए, साढ़े साती ढैया चले, तो ना तो आपका व्यापार अच्छा चलेगा, ना ही जीवन में आप खुश रह पाएंगे, नौकरी में टेंशन, शत्रु विरोधी बढ़ जाएंगे। ऐसे में अगर ऐसा कुछ हो रहा है, आपको लगे कि बहुत ज़्यादा परेशानी है, तब शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला अर्पित करें। अब ये चोला क्या होता है, चमेली का तेल या फिर घी ले लें, इसमें सिंदूर मिक्स करके आप हनुमान जी के शरीर पर लगाएं, उसी को कहते हैं चोला अर्पित करना। लेकिन जो महिलाएं हैं वो लाल पुष्प अर्पित करेंगी, वो हनुमान जी को टच नहीं करेंगी। इस दिन हनुमान जी को हनुमान चालीसा भी पढ़ना चाहिए और उससे आपके ऊपर कृपा बरसेगी। शनिवार के दिन भूल कर भी किसी से पैसे उधार ना लें, नहीं तो कर्ज लेंगे अगर तो लंबे समय तक वो कर्ज आपके पास रह जाएगा, आप उतार नहीं पाएंगे। इसलिए शनिवार के दिन कर्ज लेने से बचिए। अब इस दिन हनुमान जी को भी प्रसन्न करने के छोटे से प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन जब आप शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे तो दीपक जलाते ही होंगे, तो ये दीपक आपका होगा सरसों के तेल का और इसमें दो चार दाने काली उड़द के डाल दीजिएगा। अब मान लेते हैं आपके पास काली उड़द के दाने नहीं है, तब काला तिल डाल दें, या हो सकता है आपके घर के आसपास कहीं पीपल का वृक्ष ही नहीं है, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर दाहिने साइड आप एक दिया जला दें। सरसों के तेल का दिया होगा, इसमें कुछ मत डालिएगा। मिट्टी का दीपक जलाना है, दीपक के नीचे आसन जरूर दीजिएगा। आसन मतलब कुछ भी रख सकते हैं, फूलों की पंखुड़ी या पत्ते धोने पे। इसके बाद इस दीपक का मुख जो है वो दक्षिण दिशा की तरफ होगा। ये जो शाम में आप पीपल के नीचे जलाते हैं दीपक, ये पितृदेवों के निमित्त होता है और घर के मुख्य दरवाजे के बाहर भी जलाने से वही फल मिलता है। बाद में इस मिट्टी इस दीपक को मिट्टी में कहीं दबा दीजिएगा या फिर कहीं पर सुरक्षित साइड में रख दीजिएगा। तो इस तरह से आप शनिवार की शाम जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए शनिदेव के शरण में आ सकते हैं। लेकिन आज हम आपके साथ एक खास प्रयोग लेकर आए हैं। देखिए, जब ग्रहण समाप्त हो जाए, स्नान वगैरह करके जब आप खाना पीना खा लें, तब रात में सोने के पहले एक कटोरी में थोड़ा सा तेल ले लीजिएगा और इसमें छाया देखकर आप वैसे तो किसी भी पीपल के नीचे कटोरी सहित रख दें, मंदिर में दान कर दें या अगले दिन भी आप किसी को दे दें तो आपको शनिदेव के दोषों से मुक्ति मिलेगी। लेकिन लगता है कि किसी ने कुछ कर दिया है आप लोगों पर, तब सरसों का तेल थोड़ा सा वार कर घर से बाहर फेंक दीजिएगा, तो इससे आपके ऊपर से किया कराया समाप्त हो जाता है। लेकिन पास के अगर शिवजी के मंदिर में जाकर एक तेल का या घी का दिया जला दे तो जीवन के हर कष्ट से ही आपको छुटकारा मिल जाएगा। और साथ ही साथ शाम के वक्त, यानी जब ग्रहण समाप्त हो जाए, स्नान वगैरह करके शिव जी के मंदिर में जब अमावस्या तिथि को दीपक जलाया जाता है तो जीवन की परेशानियाँ समाप्त हो जाती है। तो आप छोटा सा प्रयोग करें, हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।